Hello friends, welcome to Make My Exam. I am Dr Vipan and uh, today we will discuss the topic Panchayati Raj and Municipality System in India. तो पहले हम panchayati raj के बारे में बात करेंगे। panchayati raj क्या है, जो हमें पता है कि जैसे हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था फेडरल गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग हमने बात करी थी कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स होता है जो हमारी सेंटर, स्टेट एंड विलेज यानी कि पंचायत में गिवन होता है। क्लियर? तो उसमें क्या है कि आपका जो विलेज में हैंडल करने के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए हमारी पंचायत panchayati raj बनाया गया है। तो panchayati raj को समझने से पहले हमें पता होना चाहिए कि जो panchayati raj है, panchayati raj को हमने थ्री सिस्टम में डिवाइड किया हुआ है, that means three tier system. Clear? ये थ्री टायर सिस्टम है क्या चीज़? वन is village panchayat और सेकंड वन is block समिति और थर्ड वन is जिला परिषद। क्लियर? एंड इस तीन सिस्टम में थ्री टायर सिस्टम हमने panchayati raj में गिवन है। हमारा विलेज पंचायत है कि जिसमें आपको पता है कि एक गांव है, गांव में एक पंचायत है, पंच है और उसको ये हैंडल कर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं। यहाँ का जो हेड होता है उस हेड को बोला जाता है प्रधान। क्लियर? ठीक है। तो नेक्स्ट is the block समिति। ब्लॉक समिति का मतलब क्या है कि लाइक जैसे आपने देखा होगा कि आ, कुछ गांव मिलके एक ब्लॉक बना लेते हैं और इसमें क्या होता है कि लाइक जैसे विलेज पंचायत में हमें पता है कि पंच होते हैं, ठीक है, तो five to ten member, five to fifteen member जो होते हैं वो इसकी एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं। ब्लॉक समिति में क्या है, इससे ज़्यादा मेंबर होंगे, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी टू सिक्सटी मेंबर्स होंगे, तो इसको हैंडल करेंगे। एंड इसमें जो हेड होता है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रमुख। Clear? And the next one is the जिला परिषद। जिला परिषद पे हमें पता है, जिला वर्ड से हमें पता लग रहा है, तो जिला परिषद कहाँ पे होगी, एक हमारे डिस्ट्रिक्ट में होगी। क्लियर? और डिस्ट्रिक्ट में जो हेड करता है और जिला परिषद को जो हेड करता है उसको हम क्या कहते हैं, district collector. District collector. Clear? ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जिला परिषद को हेड करता है। अब एक चीज देखिए कि अगर इन्होंने क्वेश्चन पूछा which is the apex level, तो आपको आंसर पता है that is the apex level, यानी कि टॉप मोस्ट के ऊपर कौन है हमारा, जिला परिषद। और बिलो लेवल यानी कि बेस लेवल पे कौन सी गवर्नमेंट है हमारी पंचायत में, that is village panchayat. Clear हो गया? ठीक है। And next one is the कि इस टाइम पे जो ये जो चीज है, ये तीन है, ये थ्री टायर सिस्टम किसी कमेटी की रिकमेंडेशन से बना होगा। वो कमेटी के नाम क्या है, the name is Balwant Rai committee.
बलवंत राय कमेटी की अकॉर्डिंग हमने विलेज पंचायत को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया है, विलेज पंचायत, ब्लॉक समिति एंड जिला परिषद। Clear? And the next one is <clears throat> अब इस विलेज पंचायत में हमारे लाइक जैसे हमने लोकसभा राज्यसभा में डिस्कस किया है, ठीक है, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए एंड इसका मेंबर बनने के लिए क्या हमें क्वालिफिकेशन चाहिए, हेड कौन होता है एंड uh, कैसे ओथ दी जाती है, ये सारा कुछ हम यहाँ पे इस टाइम पे डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर? <clears throat> तो uh, जो आपका panchayati raj है, panchayati raj अभी हमने डिस्कस कर लिया है कि panchayati raj को ब्लॉक समिति, सॉरी विलेज पंचायत, ब्लॉक समिति एंड जिला परिषद में हमने डिवाइड किया है। बलवंत राय कमेटी ने रिकमेंडेशन दी थी। क्लियर? तो पहली बार हमारी फर्स्ट विलेज पंचायत कहाँ पे बनी थी? फर्स्ट विलेज पंचायत वो बनी है आपके राजस्थान में, राजस्थान। और राजस्थान में कहाँ पे? नागौर डिस्ट्रिक्ट। क्लियर? एंड इसके बाद राजस्थान के बाद जो हमारी गवर्नमेंट बनी थी वो बनी थी आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश। ये ध्यान रखना, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं, कॉम्बिनेशन में दो स्टेट्स का नाम पूछ लेते हैं कि पहली हमारी panchayati raj जो है वो बना कहाँ पे है, तो आंसर हमारा आ जाएगा Rajasthan and Andhra Pradesh. And next one is कि हमारी पंचायत है कहाँ पे नहीं है, ठीक है, तो हमारी कौन कौन सी स्टेट्स में नहीं है? <clears throat> मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, ये तीन स्टेट्स हैं हमारी जहां पे हमारी panchayati raj system नहीं है। क्लियर? एंड इसके बाद हमने डिस्कस करना है कि हम हमें लाइक जैसे हमें पता है कि वोटिंग एज क्या है हमारी, वोटिंग एज इज 18, हम 18 साल का पर्सन जो भी है वोट करता है, ठीक है। अगर जो जो पर्सन 18 एंड 18 प्लस हैं, ठीक है, इसको मतलब ये लोग पंचायत चुनेंगे तो इन लोगों को गांव में क्या बोला जाता है, जो एट अठारह और अठारह प्लस होंगे उनको बोला जाता है ग्राम सभा। क्लियर? जो कहने का मतलब जो ग्राम सभा है, यानी कि 18 एंड 18 प्लस वाले लोग जो हैं वो बनाते हैं ग्राम सभा, और ग्राम सभा चुनी, ग्राम सभा किसको चुनता है? gram panchayat को, gram panchayat को। क्लियर? तो gram panchayat का मेंबर बनने के लिए हमें एज कितनी चाहिए? It's minimum 21, minimum 21 of age 21 years. Clear? तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो लोग 18 और 18 प्लस वाले होंगे वो किसका मेंबर बनेंगे, ग्राम सभा का। और जो 21 साल की मिनिमम एज होगी वो किसका मेंबर बनेंगे, gram panchayat का। और ग्राम सभा किसको इलेक्ट करती है, gram panchayat को। क्लियर? <clears throat> एंड इसके बाद लाइक जैसे हमें पता है कि जैसे हमने डिस्कस किया था लोकसभा में लाइक सीट्स रिजर्व होती हैं एस सी एंड एस टी के लिए, तो यहाँ पे भी हमारी सीट्स रिजर्व हैं, seats reserved for S C and S Ts. Clear? S C and S Ts के लिए यहाँ पे सीट रिजर्व होती हैं हमारी panchayati raj system में। इन सीट रिजर्व में जो वन थर्ड सीट्स होती हैं, वन थर्ड सीट्स, वो जो सीट्स हैं रिजर्व होती हैं लड़कियों के लिए, वीमेन के लिए। क्लियर? तो ये एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि गर्ल्स के लिए कितनी सीट रिजर्व हैं, वन थर्ड सीट्स। क्लियर? अब इनके इलेक्शन जो हैं हमारे पंचायत के इलेक्शन कौन करवाता है, हमने इलेक्शन कमीशन में भी डिस्कस किया था। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया होते हैं वो इलेक्शन कंडक्ट करवाते हैं सेंटर का और स्टेट का। कहने का मतलब लोकसभा का और विधानसभा का, विधान परिषद, जो भी ये सारे इलेक्शन हैं आपके स्टेट के और आपके सेंटर के, वो कंडक्ट करवाते हैं election commission of India. And panchayat और Municipality के इलेक्शन कौन कंडक्ट करवाता है, स्टेट इलेक्शन कमीशन। अब जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है ये इलेक्शन कंडक्ट करवाता है आपके गांव में, panchayati raj में। और ये स्टेट इलेक्शन कमीशन को अपॉइंट कौन करता है, स्टेट इलेक्शन कमीशन को अपॉइंट करता है गवर्नर, क्योंकि हमारे स्टेट में कौन है, governor is the executive head. Clear? ठीक है। एंड इसके लिए हमारी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, that is the seventy third amendment, seventy third amendment 1992। Clear? ये एग्जाम में बड़ी बार क्वेश्चन आया है <clears throat> कि जो हमारी अमेंडमेंट है panchayati raj के लिए अमेंडमेंट कौन सी हुई है, that is the seventy third amendment. एक ध्यान रखना, ये अमेंडमेंट जो है इंप्लीमेंट कब हुई थी, 1993 में। क्लियर? 1992 में अमेंडमेंट आई है और इंप्लीमेंट हुई है 93 में। और इस अमेंडमेंट के दौरान क्या हमने बात करी है कि हमारे लाइक जैसे सेंटर में हमारा फाइनेंस कमीशन होता है, ठीक है, तो ऐसे ही हमारे panchayati raj को कंडक्ट करने के लिए, हमारे panchayati raj को ठीक रखने के लिए फाइनेंस, तो हम इसका स्टेट फाइनेंस कमीशन भी कंडक्ट एक बनाएंगे। स्टेट फाइनेंस कमीशन जो है आपका जितने भी panchayati raj के लिए, म्यूनसिपैलिटीज़ के लिए जितना भी फाइनेंस है वो ये डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, टैक्सेस को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। क्लियर? और ये स्टेट फाइनेंस कमीशन कितने टाइम के लिए अपॉइंट किया जाएगा, फाइव ईयर्स के लिए। क्लियर? ठीक है। So here is the very important question, that is the seventy third amendment. ये एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन आया है। क्लियर? अब नेक्स्ट है उसके बाद जो हमारी <clears throat> पंचायत है ये कितने टाइम के लिए चुनी जाती है, हमारी जो पंचायत है वो कितने टाइम के लिए चुनी जाती है, that is for five years. ठीक है, अब सपोज कीजिए अगर पाँच साल से पहले जो है हमारी पंचायत जो पाँच साल से पहले वो डिसॉल्व हो जाए बिफोर फाइव ईयर, अब पाँच साल से पहले डिसॉल्व हो जाए तो डिसॉल्व के बाद जो नेक्स्ट वाली आएगी, फर्स्ट ऑफ ऑल नेक्स्ट वाली के कितने टाइम के अंदर अंदर हमारे इलेक्शन हो जाने चाहिए, in between the six months. Clear. अब जो नेक्स्ट वाली आएगी, सपोज करो कि जो डिसॉल्व हुई है वो दो साल बाद आई है, मतलब सॉरी दो साल में डिसॉल्व हो गई है, तो नेक्स्ट वाली के छः महीने के अंदर इलेक्शन, और नेक्स्ट वाली जो चुनी जाएगी वो थ्री इयर्स के लिए चुनी जाएगी, और यहाँ पे टू इयर्स। क्लियर। तो यहाँ पे हमने बात करी है जो जितनी भी जो भी पंचायत हमारी पाँच साल के लिए इलेक्ट होगी, और पाँच साल में अगर सपोज करो कि वो बीच में डिसॉल्व हो जाए, फॉर एग्जांपल टू इयर्स, ठीक है, तो दो साल के बीच अगर डिसॉल्व हो जाती है तो नेक्स्ट वाली जो बनेगी वो कितने टाइम में बनेगी, with in six month. Clear. अब सिक्स मंथ में बनेगी एंड जो नई वाली आप, नई वाली जो आपकी पंचायत आएगी कितने टाइम के लिए वो रहेगी, थ्री ईयर्स के लिए। Clear. So here is the that's it the मतलब uh, जो आपका क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन हमें पता ही है, सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए। अगेन मैंने आपको पहले भी बताया था, uh, जित, जितना भी हमारे पेपर में क्वेश्चन आते हैं सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एज के ऊपर आते हैं, और इसमें हमने डिस्कस किया था कि मिनिमम एज कितनी चाहिए panchayati raj का मेंबर बनने के लिए, minimum age is twenty one. Clear. So here is the all about the आपका जो panchayati raj है। तो नेक्स्ट is the municipality. अब Municipality में भी क्या है, <clears throat> बिल्कुल सेम जो चीज़ें हैं हमारी जि, जि, जैसे हमने पढ़ी हैं आपके panchayati raj में, वैसे ही बिल्कुल म्युनिसिपैलिटीज़ में भी हैं। ठीक है, अब म्युनिसिपैलिटीज़ का म्युनिसिपैलिटीज़, अब म्युनिसिपैलिटीज़ में क्या है, लाइक जैसे हमने देखा है गांव में हमारी क्या है पंचायत, तो म्युनिसिपैलिटीज़ कहाँ पे है, first of all urban areas में। अर्बन एरियाज में क्या है आपकी म्युनिसिपैलिटीज। क्लियर। तो ये भी तीन लेवल के ऊपर है, एक होती है नगर पंचायत, एक होती है म्युनिसिपल काउंसिल, एक होती है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन। ठीक है, तो ये भी आपकी तीन लेवल के ऊपर है। नगर पंचायत किसे कहते हैं, ऐसा एरिया लाइक जो पहले रूरल था, गांव वाला एरिया था, वो अर्बन में चेंज हो गया है। अगर अर्बन में चेंज हो गया तो वहां पे क्या होगी आपकी नगर पंचायत। क्लियर। म्युनिसिपल काउंसिल क्या होती है, जो आपके मतलब जैसे ये एरिया जो है रूरल टू अर्बन चेंज हुआ है, ये आपका एरिया है जहाँ पे आपका स्मॉलर अर्बन एरिया होता है, जहाँ पे छोटा अर्बन एरिया होता है, स्मॉलर अर्बन एरिया।
और यहाँ ये म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कहाँ पे होगी? आपके लार्जर अर्बन एरिया में। और लार्जर अर्बन एरिया का मतलब यहाँ पे जो आपकी मेट्रो सिटीज़ वगैरह हैं वहाँ पे आपका क्या होगी? म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। और ये जो है हमारे नॉर्मल शहर हैं। क्लियर? तो ये आपके स्मॉलर अर्बन एरिया में होगी म्युनिसिपल काउंसिल। क्लियर? <coughs> तो बिल्कुल same as it is answer, again पाँच साल के लिए चुनी जाती है। ठीक है, जैसे हमने पंचायत panchayati raj में डिस्कस किया है, बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर आपके म्युनिसिपैलिटीज के लिए हैं। सिर्फ हमने यहाँ पे एक चीज़ देखनी है कि हमारी इसके लिए अमेंडमेंट कौन सी हुई थी, seventy fourth amendment, seventy four amendment nineteen ninety two. ये हमने बस ध्यान रखना है कि सेवेंटी फोर अमेंडमेंट हुई है और ये भी इंप्लीमेंट कब हुई थी, नाइनटीन नाइनटी थ्री में। ठीक है, तो seventy four amendment is for municipalities. और जो हमने सेवेंटी थर्ड थी हमने डिस्कस किया था, सेवेंटी थर्ड किसके लिए है? हमारी panchayati raj system के लिए, पंचायत के लिए। Clear? Seventy third for panchayat, seventy four for municipalities. Clear? And the next one is आपको पता होना चाहिए कि हमारी जो फर्स्ट म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, फर्स्ट म्युनिसिपल काउंसिल, और कहाँ पे खुली थी हमारी? ये खुली थी हमारी पहले मद्रास में। That's it. और this is all about the municipalities. So अगर आपको इसमें फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट करना। So here we will end up with the topic Panchayati Raj and municipalities. So thank you very much. I hope you like this video.